नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। आइए शुरुआत करते हैं आज की खास खबर से।
उन्नाव में सपा जिला महासचिव समेत चौदह के खिलाफ FIR, सरकारी भूमि पर कब्जा करने, अवैध निर्माण कराने का लगा आरोप। उन्नाव में सरकारी भूमि पर कब्जा करने और अवैध निर्माण के आरोप में सपा जिला महासचिव समेत चौदह पर नगर पालिका ने केस दर्ज कराया है। कई शिकायत मिलने के बाद डीएम के निर्देश पर भूमि की पैमाइश में 20 बिस्वा सरकारी ज़मीन पर कब्जा कर 12 से अधिक भवनों का निर्माण कराने का खुलासा हुआ था, जिस पर पालिका कर अध्यक्ष ने सार्वजनिक संपत्ति नुकसान निवारण अधिनियम के तहत कई धाराओं पर केस दर्ज किया है। 24 फरवरी को तत्कालीन डीएम ने शहर के जिस पर पालिका कर अध्यक्ष ने सार्वजनिक संपत्ति नुकसान निवारण अधिनियम के तहत कई धाराओं पर केस दर्ज किया है। 24 फरवरी को तत्कालीन डीएम ने शहर के कलेक्टरगंज निवासी गौरव शुक्ला ने शिकायत की थी कि अनवर नगर के हजारीवा कृष्णा देई खेड़ा में सपा के जिला महासचिव उजैर ने चौबीस बिस्वा बंजर और तालाब की सरकारी ज़मीन पर कब्जा जमा कर बिक्री कर दी है। इसी शिकायत पर डीएम ने राजस्व कर्मियों के अलावा पालिका की संपत्ति विभाग से जाँच कराई थी। जाँच में कई विस्पा ज़मीन पर अवैध कब्जा व भवन निर्माण अवैध मिला था। ईओ की रिपोर्ट मिली तो कर अधीक्षक ने तहरीर देते हुए मुकदमा पंजीकृत करा दिया। ईओ ने बताया कि अवैध कब्जेदारों को अपनी सरकारी ज़मीन से हटाने के लिए वह कानूनी प्रक्रिया के तहत कार्यवाही करेंगे। सपा महासचिव समेत इन पर केस पालिका के कर अधीक्षक की ओर से दी गई तहरीर के आधार पर सपा महासचिव उजैर अहमद, मौनी देवी, सिया दुलारी, परमजीत कौर, शालू, सुरेंद्रनाथ, गीता मोहम्मद हबीब, शमशेर, जमाल शेख, जबीर, सबीरा, सरताज, शफीक अहमद पर 420 समेत कई अन्य धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ है। पालिका के अधिकारी जाएँगे कोर्ट। मुकदमा दर्ज होने के बाद अब पालिका के अधिकारी कोर्ट जाने की तैयारी में है। पालिका के अधिवक्ता व संपत्ति विभाग के कर्मचारियों ने कागज़ी प्रक्रिया पूरी की है। अफसरों का कहना है कि निर्माण को ध्वस्त कराने के लिए कोर्ट का सहारा लिया जाएगा। दावा किया कि जल्द ही वाद दायर करेंगे।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।